नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आपको बता दें कि आपका जीवन अब पूरी तरह से बदलने वाला है। अब आपके कामयाबी की लहर पूरे शहर में दौड़ने वाली है। इसके साथ ही आपको बता दें कि अगले तीन दिन आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। यूं कहे तो मोहल्ले में आपका नाम गूंजने वाला है और आपका वर्चस्व पूरे जहान में घूमेगा। एक बड़े राज से पर्दा उठने वाला है। दोस्तों, आपके हाथों की लकीरें अब कोई नहीं बदल सकता, ना ही कोई मिटा सकता है, क्योंकि ईश्वर ने जो आपकी किस्मत में लिखा है, चाहे कोई कितना ही जोर क्यों ना लगा ले, आपको वे मिलकर ही रहेगा। दोस्तों, वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण ग्रह गोचर पर आपके लिए बनाई गई है। दोस्तों, आपसे निवेदन करते हैं कि इसे आप शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय शनिदेव, जय माता दी के जयकारे लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आपके जीवन में आपके तीन दिन कैसे रहने वाले हैं, आपको किन चीज़ों से लेकर सावधान रहना होगा और किन चीज़ों का ध्यान रखना है और कौन सी बातें हैं जो आपके लिए स्वर्ण अवसरों के बराबर होंगी, आखिर वो कौन सा समय है जो आपको यूज़ करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं एक श्री कृष्ण के अनमोल विचार के साथ में, जो आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव लेकर आएगी। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। देखिए दोस्तों, जो लोग गिरने से डरते हैं वे फिर कभी ऊंची उड़ान नहीं भर सकते। डर को दूर करने के बाद में ही बड़ी कामयाबी हासिल की जा सकती है। जीवन में जब भी कोई मुश्किल परिस्थितियां बनती हैं तो आपको उन मुश्किलों को हल करने का तरीका खुद ही खोजना होता है। दूसरे लोग तो हमें सुझाव दे सकते हैं, उन सुझावों में हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है ये आपको ही तय करना होगा। इसीलिए आपको खुद पर विश्वास होना चाहिए। अपना आत्मविश्वास कभी भी कम ना होने दें। आपको आपकी जो परेशानियां हैं उन्हें हल करने का उपाय सिर्फ आप ही खोज सकते हैं। दूसरे लोग तो सिर्फ हमें सुझाव देते हैं। जो व्यक्ति मैदान में जाकर के लड़ाई लड़ता है, जीत उसी को मिलती है। जो लोग मैदान के बाहर बैठे रहते हैं और केवल लड़ाई के बारे में सोचते रहते हैं, वो सिर्फ तालियां बजाते रह जाते हैं। मुश्किल काम में भी कोशिश अंतिम समय तक करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों भले ही सफलता ना मिले लेकिन अनुभव ज़रूर मिलेगा। इस अनुभव से सीख लेकर आपको अगली क्वेश्चन में सफलता हासिल की जा सकती है। बहुत ज़रूरी है ये, इस चीज़ को आप समझिएगा। ये जो अनमोल विचार हमने बनाया है ये सिर्फ आपके लिए है।
अगर कोई व्यक्ति बहाने बनाता है तो इसका मतलब यही है कि वो सफल तो होना चाहता है लेकिन काम नहीं करना चाहता। सफलता और बहाने कभी भी एक साथ नहीं रह सकते, इसलिए कभी भी ज़िंदगी में कुछ करना हो, आगे बढ़ना हो तो कर डालिए। ज़्यादा आपको विचारने में समय बर्बाद नहीं करना है। रिस्क लेने से डरना नहीं है। हाँ, उसके अच्छे बुरे परिणाम को ज़रूर आप विचार कर सकते हैं, समझ सकते हैं, अनुभवी लोगों से सलाह ले लें, लेकिन ज़्यादा लंबे समय तक किसी चीज़ को टालना आपके लिए एक तरफ से आपके भाग्य में अवरोध का कारण बन सकता है। तो चलिए दोस्तों, मान लेते हैं कि अगले तीन दिनों के अंदर आपके जीवन में क्या बदलाव होंगे और किस तरह से आपके जीवन में सावधानियां रखनी है और आपके लिए क्या बड़ी-बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली हैं। और दोस्तों, आपको बता दें कि आपके हाथों की लकीर किस प्रकार से चल रही है आपको कामयाबी की तरफ पहुंचाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको अतीत की चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। वर्तमान में आप जिएंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी के साथ आपको बता दें कि सिर्फ सोच का फ़र्क होता है, वरना जीवन में जो समस्याएं आती हैं वो आपको कमज़ोर करने के लिए नहीं बल्कि मजबूत बनाने के लिए आती हैं। इसलिए मुश्किलों से बिल्कुल भी घबराए नहीं। देखिए, संघर्ष जितना कठिन होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। इसलिए मुश्किल वक्त जो आपके जीवन में चल रहा है उससे घबराए नहीं, बस थोड़ा धैर्य बनाकर रखें। जो आज लोग आपको नीचे गिरा रहे हैं, आपका मजाक उड़ा रहे हैं, कल वही आपके कार्य पर प्रसन्न होंगे। दोस्तों, आज आपके मन में जो भी प्रश्न उठ रहे थे उसके जवाब आज आपको अपने आप ही मिलने वाले हैं और आपको कुछ समय थोड़ा इंतज़ार करना होगा। ऊपर वाला जो भी करता है आपके साथ में वो सोच समझ कर ही करता है। आज आपके द्वारा कोई ऐसा काम हो सकता है जो आपके प्रशंसा में चार चांद लगा देगा। और दोस्तों, आपके द्वारा जाने अनजाने में कुछ ऐसे काम भी हो भी सकते हैं जो आपका सम्मान पूरे गली मोहल्ले में, गांव-गांव में बढ़ाने वाले हैं। आपको कोई ऐसी सफलता भी मिल सकती है दोस्तों जिसकी वजह से आपका नाम रोशन होगा, आपके परिवार वालों का नाम रोशन होगा। चाहे तो आपको कहीं पर जॉब लग सकता है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी लाभ मिलने वाला है। आपको बता दें, युवा वर्ग मौज मस्ती में अपना समय व्यर्थ बर्बाद ना करें। कार्य क्षेत्र में लाभ कम, मेहनत जैसी ज़्यादा स्थिति रहने वाली है। इस समय आपको सूझबूझ व दूरदर्शिता से काफ़ी काम लेने की आवश्यकता है। ऑफिस में दोस्तों कोई प्रोजेक्ट होने के कारण आज आपको उचित कार्यों से सराहना मिल सकती है। परिवार के साथ में मनोरंजन या फिर घूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है। प्रेमी प्रेमिकाओं को डेटिंग का अवसर मिल भी सकता है। व्यवस्थित दोस्तों दिनचर्या रखनी चाहिए। आपको थोड़ी सी अनिद्रा की परेशानी से राहत पाने के लिए थोड़ा समय आपको विश्राम की ज़रूरत है और इसके साथ ही आप इसके लिए मेडिटेशन का भी सहारा ले सकते हैं। आपका कार्य अभी जो भी अधूरा है उसे समय पर पूरा कर लें, अन्यथा यह आने वाले समय के लिए लाभदायक नहीं रहेगा। कार्य प्रणाली की दिनचर्या पर एक दीर्घकालीन प्रभाव डाल सकता है। और दोस्तों, आपको बता दें कि अचानक से कहीं से शुभ सूचना मिल सकती है, जिसका सकारात्मक प्रभाव आपको आपके पूरे परिवार पर देखने को मिलेगा। किसी समाज सेविक संस्था के लिए भी आप सहयोग कर सकते हैं। दोस्तों, आपका आर्थिक लाभ काफ़ी मजबूत मिलने वाला है। ऐसा करने से आपको आर्थिक और मानसिक सुकून भी मिल सकता है। आपका कोई काम नज़दीकी रिश्तेदार या फिर जलन की भावना पर आपके पीठ पीछे वार कर सकता है और आपकी छवि खराब करने की कोशिश भी कर सकता है। तो ऐसे लोगों से सावधान रहिए, ये आपके लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है। कहीं पर भी आपको निवेश करने से पहले दोस्तों उसका परामर्श आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। आपको अपनी कार्यप्रणाली में वर्तमान स्थितियों के अनुसार ही परिवर्तन लाना ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। आय के साधन बन सकते हैं, इसीलिए आपको अपने प्रयासों में बिल्कुल भी कमी नहीं आने देनी है। निकट भविष्य में आपको बता दें कि आपको काफ़ी उचित परिणाम मिलने वाले हैं, जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहने वाला है। पारिवारिक सदस्यों के बीच में अगर बात कर लें तो आपका तालमेल थोड़ा नहीं होने से व्यस्तता अस्त व्यस्त रहने वाली है। प्रेम संबंध थोड़े से गंभीर और सहृदयपूर्ण रहने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आपके ऊपर बनी हुई जिम्मेदारियों का एहसास होने के बाद में भी आपके काम करने से थोड़ा परहेज कर रहे हैं। इस बात को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी रहने वाला है। भावनात्मक रूप से आप थोड़े से वीक महसूस कर सकते हैं। आपका किसी भी निर्णय पर एकदम टिके रहना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। काम के प्रति आप थोड़ा आलस्य दिखा सकती हैं, जिसकी वजह से आपका काम पोस्टपोन होने की वजह से आपको ऑफिस में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं। इसके साथ ही आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें, अर्थात आपके प्रेम संबंधों के बारे में, तो दोस्तों आज आप अपने पार्टनर के साथ में बाहर कहीं एक सुंदर डिनर पर जा सकते हैं, जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहने वाला है। इसके साथ ही आपको बता दें, आपके पारिवारिक जीवन में बड़े भाई बहनों को लेकर के थोड़ी सी चिंता रह सकती है, क्योंकि उनका आपका सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है। दोस्तों, इसके लिए आपको ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आने वाला समय सब कुछ सही कर देगा। इसके साथ ही आपकी बात करते हैं करियर के बारे में, तो दोस्तों आज आपको कहीं से जॉब का ऑफर आ सकता है। जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं या कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, दोस्तों उनके लिए काफ़ी शुभ लाभ है। जल्दी ही आपकी वैकेंसी आपको प्राप्त होने वाली है, जिसमें आपके उन्नति होने के चांसेस बहुत अधिक नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, आज आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव ये हो सकता है कि आपने जो कार्य कभी नहीं किए वे भी कार्य आपको करने पड़ सकते हैं, तो आपको इसे थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा और आपके जीवन में निरंतर काम चलता रहे तो आपको पुरानी बातों को भूल करके आगे बढ़ते रहना चाहिए। इसके साथ ही हम आपको बता दें, आपका कोई पुराना शौक आज उभर कर आएगा, जिसमें आप काफ़ी रुचि लेने वाले हैं। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, ताकि आने वाली नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।